प्रिय किसान भाइयों, ताराचंद बेलजी तकनीक का चार दिवसीय जैविक कृषि प्रशिक्षण 29 अक्टूबर 2022 से 1 नवंबर 2022 को माधव आश्रम सीहोर रोड, बैरागढ़, भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। इसका आयोजन ई सोल लाइफ डॉट कॉम की टीम आयोजित कर रही है। इस प्रशिक्षण में आपको TCBT व्रक्षायुर्वेद के 16 पाठ पढ़ाए जाएंगे। पाठ एक, सा विद्या या विमुक्तये, ऊर्जा की ओर यात्रा कैसे करें, इसको समझे कैसे। पाठ दो, प्रकृति पंच भूतानी, ये जो प्रकृति है ये पंच महाभूतों से, पंच तत्व से कैसे बनी, ये बताया जाएगा। पाठ तीन, कृषि विद क्रश्ष्व, कृषि को विज्ञान के अनुसार कैसे करें। पाठ चार, जीवो जीवस्य जीवनम, जीव ही जीव को कैसे जीवन देता है, ये प्रकृति में इस प्रक्रिया से जीव ही जीव को कैसे जीवन दे रहा है, इस प्रक्रिया को हम समझेंगे। पाठ पाँच, इसी प्रक्रिया का नाम धर्म है। जो जीवो जीवस्य जीवनम है वही यम नियम आहार विहार प्रत्याहार ध्यान धारणा और समाधि अष्टांगिक मार्ग की ओर लेके जाता है। ये अष्टांगिक मार्ग से अष्ट सिद्धि कैसे प्राप्त की जाती है, इस प्रक्रिया को समझना ही जीवो जीवस्य जीवनम है। यही प्रक्रिया, इसी प्रक्रिया को हमारे पूर्वजों ने धर्म कहा और इसे धारण करने के लिए कहा, धारयति इति धर्मः। और आगे कहा धर्मो रक्षति रक्षितः, इसकी आप रक्षा करोगे तो यह प्रक्रिया आपका पूरा जीवन पूर्ण करेगा, यह आपकी रक्षा करेगा। और इसके आगे भगवान कृष्ण ने कहा सा धर्मे निधनम श्रेयम पर धर्मे भयावह। इस प्रक्रिया पर जीते जीते अगर मर जाते हो तो आपके लिए यह मोक्ष का द्वार होगा, लेकिन दूसरे के धर्म पर, दूसरे जीवों के यम नियम आहार विहार प्रत्याहार पर जाने की कोशिश करोगे तो प्रकृति के लिए भयावह उत्पन्न हो जाएगा। एक सृष्टि में अप्राकृतिक वातावरण बन जाएगा, भयावह बन जाएगा। पाठ छः, जंतु नाम जीवनम कृषि। इसी प्रक्रिया के आधार पर किन किन जीवाणुओं के जिंदगी को पूरा करके कृषि किया जाता है, यह बताया जाएगा।
किसान भाइयों, जंतु नाम जीवनम कृषि ही प्राकृतिक खेती है। अभी प्राकृतिक खेती के नाम पर गलत जीवाणु खेत में डाले जा रहे हैं, है ना। पहले तो नेगेटिव जीवाणु डाले गए परंपरागत खेती के नाम पर, फिर प्राकृतिक खेती के नाम पर नेगेटिव जीवाणु डाले गए, और फिर जो है अभी भी प्राकृतिक खेती के नाम पर या जैविक खेती के नाम पर ठीक से जीवाणु नहीं डाल रहे हैं। हमारे पूर्वजों ने स्पष्ट कहा है, व्रक्षायुर्वेद ने स्पष्ट कहा, जंतु नाम जीवनम कृषि, उन्हीं जीवाणुओं के जीवन से कृषि होगी जिनके लिए प्रकृति ने कृषि के लिए इन जीवाणुओं को तय किया है। यही जीवाणु हमें डालने पड़ेंगे, ठीक है। फिर गाओ विश्वस्य मात्रा, गाय विश्व की माता है। कैसे गाय के गोबर में गोमय वस्ते लक्ष्मी कहा गया कि गाय के गोबर में वो जीवाणु हैं जिनसे कृषि होती है, जिनसे जंतु नाम जीवनम कृषि होगा, उन जीवाणुओं को निकालना, गोवर्धन खाद बनाना, गोवर्धन खनिज खाद बनाना, ये क्या है? अणु और जीवाणुओं का जो है संसार ये कैसे चलता है, इसको समझना। फिर पाठ आठ, यम नियम उच्चति इति योगः, कि यम नियम को जितना उच्च करोगे, ठीक है, यम यत्न अर्थात भूमि तत्व, नियम मतलब अर्थात गगन तत्व, यम मतलब क्या खाना, नियम मतलब कैसे खाना। तो भूमि तत्व और गगन तत्व को जितना उच्च करोगे उतना बड़ा योग बनेगा, ठीक है। प्रकृति ने हर जीव को क्या खाना तय किया और कैसे खाना ये तय किया है। क्या खाना कैसे खाना, यानी भूमि तत्व और गगन तत्व, इसको जितना उच्च करोगे उतना बड़ा योग बनेगा, है ना, उतनी ज़्यादा आपको फल की प्राप्ति होगी, उतना अन्न प्राप्ति होगी। तो ये क्या है इसको समझना। फिर योग कर्मशु कौशलम, हम कोई भी काम करेंगे तो टेक्निकल ढंग से करने पड़ेंगे। ये प्रकृति पूरी टेक्निकल ढंग से ही बनी है, केवल आधुनिक विज्ञान टेक्निकल नहीं है। आधुनिक विज्ञान तो थोड़ा सा टेक्निकल है, प्रकृति तो सारा का सारा प्रक्रिया टेक्निकल है पूरा। छोटी छोटी बातें भी छोटी छोटी टेक्निक्स की कंप्लीट होने से ही बनी है, उसी टेक्निक पर काम करना पड़ेगा। इसको भगवान कृष्ण ने कहा योग कर्मशु कौशलम, कौशल पूर्वक योग करोगे तभी कर्म, तभी योग आपका पूर्ण होगा, योग होगा, अन्यथा नहीं होगा। तो इसको कैसे करना। फिर सुगंधिम पुष्टिवर्धनम, कि सुगंधिम पुष्टिवर्धनम मतलब कि जहाँ सुगंध होगा वहीं पुष्टिवर्धन होगा, जहाँ दुर्गंध होगा वहाँ पर स्वास्थ्य का नाश होगा। तो हर जगह सुगंधित वातावरण रखना पड़ेगा, जितने भी फार्मूले सब सुगंधित होने चाहिए। हमारे सारे कार्य में कहीं भी दुर्गंध का नाम मात्र नहीं होना चाहिए। ये जो दुर्गंध है वो प्रकृति के सृजन को को ख़त्म करती है और विघटन करना शुरू कर देती है। इसलिए हमारे पूर्वजों ने स्पष्ट वाक्य दिया, सुगंधिम पुष्टिवर्धनम। ठीक है, फिर सुसस्या कृषि स्क्रधि, पाठ ग्यारह। हमें कृषि को बढ़ाना है, स्क्रधि उसको बहुत उन्नत करना है तो शुद्ध सस्य क्रियाएँ करनी पड़ेगी। कैसे करेंगे, प्रशिक्षण में सिखाएँगे हम। फिर यज्ञेन कृषि कल्पताम, यज्ञ से कृषि जो है कल्प वृक्ष के समान फलती फूलती है। अभी बहुत से किसानों के इसके जो है मेरे पास जो है परिणाम के आ रहे हैं कि हमने ये किया तो इतने फल आ गए, ऐसा किया, मतलब ये यज्ञ करने से अग्निहोत्र और यज्ञ के जो दूसरे हैं, अग्निहोत्र तो नित्य यज्ञ है, फिर नैमित्तिक यज्ञ करने से भी कौन-कौन से जो हैं हमें किस तरह से फलत प्राप्त होता है उसका भी हम आपको बताएँगे। फिर सुक्षेत्रे सुजायते बीजम, कौन सा क्षेत्र पे कौन सा बीज डालना चाहिए। हमारे पूर्वजों ने हर 20 किलोमीटर के लिए अलग धान बनाया था, वही सुगंधित धान, वही सेम दिखने में सेम है, खाने में सेम है, पर उसकी वैरायटी को बदल दिया। जहाँ जैसा मिट्टी है वहाँ वैसा बीज डालना, ये परंपरा भी विकसित करना पड़ेगा। अभी एक ही देसी बीज को पूरे देश भर में लगाया जाता है, ये नहीं है। हर हर क्षेत्र के लिए अलग बीज बनाए गए थे, उन बीजों को खोजना और उनको उनको जो है खेती में यूज़ करोगे तब प्रोडक्शन बढ़ेगा। फिर अन्नम बहु कुर्वेत, बहुत अन्न पैदा करने के लिए कुछ और जैव रसायन, भस्म रसायन, ठीक है, ये हमने बनाया है, कुछ फार्मूले हैं अन्न द्रव्य रसायन, इनके लिए क्या करना। और जो समस्याएँ आती हैं TCBT में वैसे कोई समस्या नहीं आती, कोई बीमारी आती नहीं, पर एक दो साल शुरुआत में चूँकि भूमि हमने ख़राब कर दिया है, पानी ख़राब है, हवा ख़राब है, तो कुछ बीमारियां आएंगी शुरू के एक दाल, उनको कैसे ठीक करना और ठीक करते हुए एक अन्न उत्पादन करना और फिर TCBT में बहुत अन्न उत्पादन कैसे करना, ये हम आपको सिखाएंगे। फिर धान्यागारम श्रेष्ठतम, जो हम हमने अनाज रखना है उसका भंडारण। भारत में अनाज रखने की बहुत सुंदर सुंदर भंडार गृह थे और कई सैकड़ों साल भी अनाज को रखने की परंपरा थी। आज वो सारे भंडार गृह, धान्यागार जिसको बोलते थे, वो सब समाप्त हो गए। उनको कैसे हमको ठीक करना है, ठीक है, उनको कैसे वापस बनाना है, ये प्रक्रिया भी हम आपको बताएँगे। बीजों को हजारों साल तक सुरक्षित रखने की भारत की जो प्राचीन परंपराएँ थी उस पर भी हम चर्चा करेंगे। फिर पाठ जो है सोलह, आहार श्रेष्ठतम और जीवनम श्रेष्ठतम। आपका आहार जितना शुद्ध होगा जीवन उतना शुद्ध होगा। जैसे अन्न खाएँगे वैसा तन बनेगा, और जैसा तन बनेगा वैसा मन बनेगा, और जैसा मन बनेगा वैसा जीवन बनेगा। तो आहार श्रेष्ठतम से जीवन श्रेष्ठतम कैसे होगा, ये हम जो है पाठ सोलह में आपको सिखाएँगे। तो प्रशिक्षण में जो है रहने खाने का एक छोटा सा फीस है दो हज़ार रुपये। चूँकि हम आ रहे हैं तो सारी व्यवस्था हमको खुद ही करनी है, कोई बाहर से इसको अनुदान तो मिलता नहीं, तो एक जो है दो हज़ार रुपये का फीस रखा गया है। ये जो फीस है आप जो है आम, ये रजिस्ट्रेशन का दिया हुआ है, इसको क्लिक करेंगे आप तो आपको ये रजिस्ट्रेशन लिंक मिलेगा। और आप जो है गूगल के वेबसाइट पर भी जा सकते हो, है ना। ये गूगल TCBT का वेबसाइट ये है W W dot e soul life dot com, ये वेबसाइट है, है ना। इस पर जा कर के आप जो है प्रशिक्षण शुल्क दे दीजिएगा तो आपको प्रशिक्षण में आने की अनुमति मिलेगी। कोई अगर ये नहीं कर पाता तो इस नंबर पर फ़ोन भी करें और आने की सूचना अपने आने जाने का टिकट बना के दे दें। आकर भी प्रशिक्षण शुल्क दे सकते हैं, पर आने जाने की टिकट कम से कम भेजनी पड़ेगी। संपर्क number nine four two five one nine four double eight five पर आप जो है ये मैसेज कर देंगे तो आपको जो है आपका प्रशिक्षण हो जाए, प्रशिक्षण का पंजीयन हो जाएगा। ठीक है, तो ये भेजें। और TCBT व्रक्षायुर्वेद के 16 पाठ जो है उसको समझने के लिए और उसके आधार पर खेती करने के लिए आप जो है इस प्रशिक्षण में ज़रूर आएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।